नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बहुत ही शानदार बनता हुआ घर का पूरा काम अंदर से और बाहर से दिखाऊंगा और इसके साथ साथ इस घर को बनाने में टोटल कितना रुपये का खर्चा आया है इसके बारे में भी बताऊंगा। तो अगर आप अपने लिए घर बना रहे हो तो वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा, बहुत अच्छी जानकारी आज ले सकते हो। सबसे पहले बात कर लेंगे इस बंदे हुए घर का साइज़ का। तो इस घर को 30 फीट बाई 40 फीट में बनाया जा रहा है, जहां आपको 30 फीट का साइड व्यू और 40 फीट का फ्रंट व्यू देखने को मिलता है। सामने की तरफ एक सुंदर सा देख सकते हो पोर्टिको का निर्माण भी किया जा रहा है, इसके बारे में भी अभी आपको बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं इस घर के साइड व्यू की तरफ आपको लेकर जाना चाहता हूँ। तो देख सकते हो बॉक्स नुमा डिज़ाइन का यहाँ पे दो विंडो का प्रयोग दोनों तरफ से किया गया है, ये देख सकते हो। और बीच में यहाँ पे एक एग्जिट डोर लगाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आजकल ज़्यादातर लोग अपने घर में एक छोटा सा दरवाज़ा भी बनवा रहे हैं ताकि आपात स्थिति में उसका प्रयोग किया जा सके। साइड की तरफ ढाई से तीन फीट का देख सकते हो छज्जा निकाला गया है, सपोर्ट के लिए लटक बीम भी यहाँ पे दिया गया है और उसके ऊपर में सिंपल डिज़ाइन वाला पैरापेट वाला का जो काम है उसे भी किया गया है, आप आसानी के साथ ये देख सकते हो। सामने की तरफ पाइप वाला जो रेलिंग है उसका प्रयोग किया हुआ भी आप आसानी के साथ देख सकते हो। और इस घर का सामने की तरफ जो पोर्टिको बनाया गया है ये इस घर के लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसी की बदौलत इस घर का जो लुक है कई गुना तक बढ़ा हुआ है। सामने की तरफ जो भी विंडो है उसे भी बॉक्सनुमा डिज़ाइन का ही रखा गया है, आप देख सकते हो। बात कर लिया जाए पोर्टिको का साइज़ का, तो इसे 12 फीट बाई 12 फीट में बनाया गया है और इसके नीचे वाला हिस्सा को भी किस तरीके से उपयोग किया गया है इसके बारे में भी अभी आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो पहले देखते हैं कि किस तरीके से पोर्टिको को बनाया गया है। तो देख सकते हो तीनों तरफ से आर्क शेप का प्रयोग किया गया है और आर्क के दोनों तरफ से स्टेप नुमा जो डिज़ाइन होता है, जो स्टेप डिज़ाइन होता है, जो सीढ़ी नुमा डिज़ाइन होता है, उसका प्रयोग किया गया है। दोस्तों, ढलाई के समय आप थर्मोकोल का प्रयोग करते हुए इस तरीके से आसानी के साथ आप सेंटरिंग करवा सकते हो। देखिए कुछ इस तरीके से काम किया गया है। ऊपर की तरफ देखिएगा तो स्लोप डिज़ाइन का यहाँ पे काम किया गया है और उसके ऊपर में जो छप्पर होता है जिसे हम लोग क्ले रोप बोलते हैं उसका प्रयोग भी किया गया है तीनों तरफ से, ताकि इसे और भी ज़्यादा आकर्षक बनाया जा सके। पाइप का रेलिंग आप आसानी के साथ यहाँ पे देख सकते हो। ये जो पाइप होता है तो आप चाहो तो ये स्क्वायर पाइप या फिर रेक्टेंगुलर शेप का जो पाइप है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए चलते हैं घर के अंदर और देख लेते हैं कि अंदर में किस तरीके से काम किया गया। तो देखिए घर के ऊपर वाला जो हिस्सा है अपने आ, मैंने आपको दिखाया कि आर्क शेप का प्रयोग यहाँ पे किया गया। ये रहा इस घर के लिए मेन डोर चैनल गेट का प्रयोग, लेकिन नीचे में देखिए इसका सेप्टिक टैंक का निर्माण कर लिया गया है। मतलब जो बाथरूम टंकी होता है उसका निर्माण जो इस घर का हाउस एंट्रेंस पॉइंट या फिर पोर्च या फिर पोर्टिको आप बोल सकते हो, इसी के नीचे में सेप्टिक टैंक का निर्माण है वो किया गया है। तीनों तरफ से आर्क है, ये आप आसानी के साथ देख सकते हो। मेन गेट के रूप में चैनल गेट का प्रयोग यहाँ पे किया गया है। और जैसे ही आप घर में अंदर जाते हो, घुसते हो, प्रवेश करते हो तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए एक सुंदर सा बनता हुआ हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया। ये देख सकते हो हॉल और डाइनिंग एरिया के रूप में इस जगह को इस्तेमाल किया जाएगा। उधर दो रूम आपको देखने को मिल जाता है। ये इस घर के लिए सीढ़ी रूम और उसके साथ साथ ये है इस घर के लिए तीसरा बेडरूम। तो तीन बेडरूम जो आप देख रहे हो डायरेक्ट हॉल से ही उसका दरवाज़ा रखा गया है और सीढ़ी का जो दरवाज़ा है वो भी हॉल से ही रखा गया है। देखिए वो पहला रूम है, कुछ इस तरीके से काम किया गया है। और सारा में जो लकड़ी का फ्रेम है, जो डोर फ्रेम है, उसका भी यहाँ पे काम कर लिया गया, उसे फिक्स कर लिया गया है। आसानी के साथ आप देख सकते हो। इस घर का जो अंदर से काम है आप देख सकते हो कि पुट्टी का काम किया जा रहा है। और यहाँ पे इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथरूम है वो देखने को मिलता है, जो कि हॉल से ही इसका डोर है वो रखा गया है। उसके जस्ट बगल से आप देखते हो तो आपको मिल जाता है गली, जो कि आपको इस घर के लिए चौथा बेडरूम और बेडरूम और किचन की तरफ ले जाएगा। तो देखिए ये है इस घर के लिए चौथा बेडरूम डबल विंडो के साथ। यहाँ पे एग्जिट डोर हो गया और ये रहा इस घर के लिए किचन, जहाँ पे पुट्टी का काम चल रहा है। तो एल शेप का किचन प्लेटफॉर्म का जो काम है यहाँ पे किया जा रहा है, आसानी के साथ आप देख सकते हो। और ये गली है और इसी गली के पीछे एग्जिट डोर लगाया गया था। तो इस तरीक़ा से इस घर का जो काम है उसे किया जा रहा है। आप देख सकते हो जो बाहरी ग्रिल है, गेट है, उसका इस्तेमाल यहाँ पे कर लिया गया है, उसे फिक्स कर दिया गया है। अंदर का जो दरवाज़ा है उसे फिक्स करने का काम है वो अभी बाकी है। चौखट वगैरह लगा हुआ है लकड़ी का, आप देख सकते हो। इस घर का जो construction कॉस्ट मैं आप लोग को बता रहा हूँ, पुट्टी तक का नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि बाहर से आपने देखा कि पुट्टी का काम अब तक कंप्लीट नहीं हुआ है और अंदर से भी अभी पूरा काम इसका फाइनल नहीं हुआ है। जो आज मैं आपको इस घर का खर्चा बताऊंगा वो इस घर का जो काम आप देख रहे हो प्लास्टर तक का, वहीं तक का खर्चा मैं आप आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर इस घर को बनाने में टोटल कितना रुपए का खर्चा आया है, बिल्कुल स्टार्टिंग से लेकर अब तक लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट को इंक्लूड करते हुए। तो उसके साथ साथ मैं बता दूं कि जहां पे इस घर को बनाया जा रहा है वहां पे एक बैग सीमेंट का कीमत साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास में है। उसके साथ साथ एक सी एफ टी बालू का कीमत तीस रुपये के आसपास में है। एक सी एफ टी गिट्टी का जो कीमत है पैंतीस रुपये के आसपास में है। सत्तर से पचहत्तर रुपये के आसपास में आसानी के साथ आपको जो लोहा है, जो सरिया है वो मिल जाता है। और इसके साथ साथ बात कर लिया जाए लाल ईंट का, तो छः से सात रुपये आसानी के साथ आपको लाल ईंट भी यहाँ पे मिल जाता है। घर में सारा ईंट का प्रयोग लाल ईंट के रूप में ही किया गया है। टोटल खर्चा का बात कर ले जाए तो इस घर को बनाने में 9 लाख से लेकर साढ़े नौ लाख के आसपास में खर्चा आया था घर का प्लास्टर तक का काम करने के लिए, जिसमें लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट को इंक्लूड करते हुए मैं बता रहा हूँ, मतलब टोटल खर्चा को बता रहा हूँ, नौ से साढ़े नौ लाख के आसपास में खर्चा आया है प्लास्टर तक का काम करवाने में। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस घर का सारा कॉलम और बीम आप देख सकते हो कि 9 इंच बाई 9 इंच का रखा गया है, जिसमें चार सरिया का प्रयोग किया गया है बारह एम एम का। तो बहुत ही जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।